तो india वैसे वर्ल्ड लीडर कैसे बनेगा?
आप ज़्यादा समय निकाल रहे हो किसकी, किसका इतिहास लिखने के लिए, कौन सी भाषा सिखाने के लिए, शहर का नाम बदलोगे। अरे साइंस सिखाओ ना, साइंस में न धर्म है न जाति है, खाली दस टके इंटर, इंटर, स्कूलों में इंटरनेट है सरकारी स्कूल्स के। और आप कहते हो पूरा दुनिया को हम सिखाएंगे, अरे तुम्हारे खुद के लोग को जानते हैं, खुद जानते नहीं है, और वो वोटर्स है, तो अल्प बुद्धि वाले आपको वोट करेंगे। तो जो हम कहते हैं, हम ये ना क्या कहते हैं ना, वो क्या कहते हैं, आ, मेंढक का, मैं, मैं, मेंढक का जो वो है दुनिया है वो अपने कुएं में है, हम वैसे हैं। अरे अपना देश बढ़ रहा है, दूसरों को देखो कितना बढ़ रहा है चाइना में। india में एम्प्लॉयमेंट की ज़रूरत है पर एम्प्लॉयेबल नहीं है।
What do you feel कि ये india का गोल्डन टाइम है कि नहीं है? What's the what's going on?
Last time ये गेस्ट जब हमारे podcast पे आए थे rn bhaskar, तब इन्होंने हमें बताया था कि Gautam Adani की ज़ीरो से लेके आज तक की पूरी जर्नी कैसे हुई, वो कैसे इतने बड़े आदमी बने। इस बार हमने उनसे बात करी उनकी नई बुक पे game india, जिसमें उन्होंने बताया कि india सुपर पावर कैसे बन सकता है। ये podcast टू पार्ट्स में डिवाइडेड है। फर्स्ट पार्ट पूरी एक स्टोरी है about India largest milk producer है वर्ल्ड का, और गवर्नमेंट उसको कैसे किल कर रही है, तो आप और मैं और गवर्नमेंट कैसे मिलके उसको बचा सकते हैं बेस्ड ऑन his opinion. तो हमने वो समझने की कोशिश करी है कि india मिल्क का सबसे बड़ा सप्लायर बना कैसे, india में अपॉर्चुनिटीज़ कौन-कौन सी है, india चाइना को कैसे हरा सकता है, india अमेरिका और स्विट्ज़रलैंड से क्या सीख सकता है। All of these things in today's episode. आज का episode बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आपको समझना है कि india में बिजनेस कैसे करें ताकि हम ग्लोबल सुपर पावर बन सकें। और पार्ट टू इसके बाद अगले podcast में आएगा, जिसमें हमने ये बात करी है कि धीरूभाई अंबानी की स्टोरी कैसे स्टार्ट करी, क्योंकि उससे पहले जिन्होंने उनको लोन दिया था उनकी एक पूरी अलग कहानी है। अगर वो गांव में स्टार्ट नहीं करते तो आज शायद रिलायंस होता ही नहीं। और अगर आपको ये लगता है कि ये podcast बहुत लंबा है तो आप जाके हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं raj shamani क्लिप्स चैनल पे, जहाँ पे हम इस podcast की छोटी-छोटी क्लिप्स डालते हैं और बहुत ही कम टाइम में आपको स्मार्ट बनाने की कोशिश करते हैं। अगर आपको सीखना है कि इस कंट्री में आप लीडर कैसे बने तो please follow raj shamani clips and enjoy today show.
मैं ये किताब मैंने इसलिए लिखा क्योंकि जो सरकार की पॉलिसीज़ है वो ठीक रास्ते पर नहीं जा रही है। ये सरकार की, पुरानी सरकार की भी।
हम्म
ये किताब लिखी गई थी जब पुरानी सरकार थी, और जब छापा गया था 2019 में तो मोदी सरकार थी।
हम्म तो क्यों?
जब 2014 में मैंने जब ये किताब लिखी, लिखना चालू किया, तो मुझे आशा थी कि शायद ये सरकार पुरानी सरकार से अलग होगी। वास्तविकता में कुछ चेंज नहीं हुआ है।
सो ये वाली जो करंट गवर्नमेंट है अभी, इनकी पॉलिसीज चेंज नहीं।
हाँ, वो भी वो भी ठीक तरीके से नहीं जा रही है। और इसमें जो कहानी कुरियन के बारे में लिखा गया है, मैंने ये भी लिखा हूँ क्यों ये सरकार ये जो भारत को दुनिया का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर बनाए मिल्क का, दूध का, उसको वो वो भी जो खास बात है india की, उसे भी बर्बाद कर सकता है।
हम्म। ओके, एलैबोरेट मोर, मतलब कैसे, क्यों ऐसा?
देखो, इसके लिए आपको कुरियन की कहानी सुननी पड़ेगी।
Korean, Korean is
Kurien, Verghese Kurien एक छोटा आदमी था, उसके कई कहानी, कई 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 कहानियां हैं। पर एक रात को हम जब बैठे थे आनंद में, आनंद जगह के नाम है, आनंद खुशी की बात नहीं, पर आनंद जगह का नाम है, गुजरात में आनंद।
हम्म <laughs> गुजरात में आनंद, हाँ।
और वहाँ कुरियन अपने ऑफिस में पूरी रात तक मिडनाइट तक बैठा रहा करता था।
हम्म
जब भी मैं जाता था तो बोलता था चल बैठो, और अपनी विस्की की बॉटल निकालता था या रम की बॉटल निकालता, उसको पीना शाम को काम होने के बाद एक, एक ग्लास चाहिए था, कभी कभी दो ग्लास ले लेता।
हम्म
तब बात कर रहे थे, एक शाम वो एकदम मूड में था, तो मुझे बताया कि मतलब उसने उन्होंने बताया कैसे कैसे उनको उसको वो वो एक अबैंडन्ड चाइल्ड थे जिसके बारे में कोई संभाल नहीं कर सकता था। उस समय चर्च के जो मिशनरीज है उसको लेकर अपने मिशनरी में उसे बढ़ाया, और क्योंकि मिशनरी में था उसने अंग्रेज़ी सीखा, अंग्रेज़ी सीखा तो उसे सरकार जो ब्रिटिश सरकार थी उसमें नौकरी मिली, और नौकरी जब मिली तो उसके सब अकाउंट, सब जो रिकॉर्ड्स थे वो कुरियन संभालता था।
हम्म हम्म हम्म
फिर एक दिन उसे सरकार ने बोला देखो सेकेंड वर्ल्ड वॉर आ रहा है, हमें दूध की खास ज़रूरत है, आप अपने जो कैरा डिस्ट्रिक्ट है उधर आनंद उसमें एक मुख्य गांव था, आप कैरा डिस्ट्रिक्ट में जाओ, वो सबसे ज़्यादा दूध का उत्पादन उस जगह हो रहा है, आप उधर जाओ, उधर कितना दूध निकलता है, कितना दूध बेचा जाता है बम्बई में और कितना दूध नहीं बेचा जाता है बम्बई में, वो सब लिख कर आओ।
ओके ओके।
और हर हफ्ते उसे भेजना था उधर।
तो आनंद से दूध बम्बई में बिकता था।
हाँ,
एंड आनंद वही जगह है जहाँ पे अमूल बना था।
जहाँ अमूल है,
ओके, तो ये अमूल के पहले की कहानी है बात?
अमूल के पहले नहीं, अभी हम अमूल उस समय नहीं था, ये नाइनटीन थर्टीज़ की कहानी है, थर्टी थर्टी फोर्टी जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था और सोल्जर्स को दूध की ज़रूरत थी, तो इसलिए ब्रिटिश सरकार को दूध का प्रोडक्शन में बहुत ध्यान दे रहे थे।
ओके, अमूल अभी तक नहीं बना था। ओके ओके, ठीक है। हम्म
ये सब हो रहा था। फिर अचानक से ब्रिटिश सरकार से एक संदेश आया, उसके ऑफिसर ने बुलाया, उसने बोला तुम्हें एक स्कॉलरशिप दिया जाता है टू लर्न पैस्चराइजेशन,
पास्चराइजेशन।
दूध को कैसे उबाल उबाल कर उसके लाइफ स्पैन कैसे बढ़ाते हैं, उसको आप सीखने के लिए लंदन का, आपको लंदन का स्कॉलरशिप मिला है।
हम्म हम्म
तो कुरियन ने बोला पर मुझे पढ़ना है न्यूक्लियर फिजिक्स, मुझे पास्चराइजेशन नहीं पढ़ना है।
हाँ।
तो उसके ऑफिसर ने समझाया, देखो बेटा तुम्हें स्कॉलरशिप मिला है, तुम यूके जाओ, उसके बाद इधर आ जाओ। तो बहुत सोचा, वो सो बहुत सोचने के बाद आ, उसने कहा नहीं मुझे कुछ करना है, मुझे न्यूक्लियर फिजिक्स पढ़ना है। तो ठीक है, स्कॉलरशिप मिला तो उससे जहाज़ का टिकट मिला और टिकट लेकर एडन तक गया, वहाँ जहाज़ से उतर गया, वापस नहीं आया उस जहाज़ में, और दूसरे जहाज़ में वो सीधा अमेरिका गया जहाँ उसके कोई कनेक्शंस थे, और उधर एडमिशन लिया यूनिवर्सिटी में, उसने न्यूक्लियर फिजिक्स पढ़ लिया।
हम्म।
और रिटर्न ऐसी तरीके से टाइमिंग किया जैसे जो बम्बई में ब्रिटिश सरकार थी, उन्होंने सोचा उसने पैस्चराइजेशन सीख के सीख कर बम्बई वापस आया।
हम्म। ठीक है।
तो जब उसे जब वो वापस आया तो ब्रिटिश ऑफिसर ने कहा अब तो पास्चराइजेशन सीख कर आए, अब जाकर पास्चराइजेशन प्लांट बनाओ।
हम्म।
उसने अपने आप से कहा मैंने पास्चराइजेशन नहीं सीखा बाबा। तो बोला क्या सीखा? बोला मैं न्यूक्लियर फिजिक्स किया। इसे पर न्यूक्लियर पर तो स्कॉलरशिप उसको पास्चराइजेशन का था। तो उसने समझाया कि कैसे उसने
हाँ, अमेरिका गया और कर लिया।
बोट जंप किया, कैसे वो दूसरी जगह चला गया। बोला इसके बारे में किसी को बताना मत, तुम कोर्ट मार्शल किए जाओगे क्योंकि तुमने ब्रिटिश सरकार का पैसा कमाया है और उनके आदेश के खिलाफ गए हो।
हम्म।
ठीक है। तो कोई ने किसी को बताया नहीं कि उसने न्यूक्लियर फिजिक्स किया, पर आदेश आया था कि उसको पास्चराइजेशन प्लांट बनाना। तो वो आनंद गया, हर एक जगह देखा कि उसके पास कोई आदमी है जो पास्चराइजेशन प्लांट कर सकता, बना सकता था, किसी के पास जानकारी नहीं थी। तो उस समय वो विदेश में गया, मैं विदेश में जो जो भी फॉरेनर्स थे उनसे बात की, कोई भी india को टेक्नोलॉजी देने के लिए तैयार नहीं था। उस समय एक इंडियन कंपनी में, एक india में कंपनी थी नेस्ले, जो पास्चराइजेशन अच्छी तरह जानती थी।
हम्म। हम्म।
तो नेस्ले के पास गया,
स्विट्जरलैंड कंपनी।
उनके मैनेजिंग डायरेक्टर से से कनेक्शन, ब्रिटिश के ब्रिटिश गवर्नमेंट के थ्रू कनेक्शन निकाला। वो सीधा नेस्ले के मैनेजिंग डायरेक्टर मिला, बोला देखो मुझे पास्चराइजेशन सीखना है, ब्रिटिश सरकार ने बोली है कि मुझे पास्चराइजेशन प्लांट लगाना है।
हम्म।
बोला ब्रिटिश सरकार हमारी टेक्नोलॉजी हमें रॉयल्टी दे देगी, हम बना लेंगे, आपकी ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
वो बोला हमें india में बनाना है। बोला बनाओ, हम, हम बनाएंगे, वो मुझे सीखना है।
हम्म।
इसे तुम बंदरों को सीखा सीखने, अब, अब तुम बंदरों सीखने के लायक नहीं हो। तो कुरियन को बहुत गुस्सा आया, बोला ठीक है, मैं उन्हें सिखाऊंगा। तो अपने न्यू न्यूक्लियर फिजिक्स की जानकारी के द्वारा अपने ही दिमाग से उसने पूरा पास्चराइजेशन का प्लांट का डिज़ाइन बनाया और पास्चराइजेशन प्लांट फाइनली स्थापित किया। तो किसान सब कुरियन के पास गए और बोले आप कोऑपरेटिव हमारे बनाएंगे? बोले ठीक है। तो कुरियन ने अपना दिमाग लगाया, सभी दुनिया में जो भी कोऑपरेटिव थे उसके लॉज निकाले, india के क्या सिचुएशन है उसके उसके आधारित उन्होंने कोऑपरेटिव लॉज चेंज करके एक नया कोऑपरेटिव एक्ट बनाया।
हम्म।
और द पहला, सबसे पहला कोऑपरेटिव था वो कायरा मिल्क कोऑपरेटिव बनाया।
हम्म।
और अगर कायरा की कहानी आप सुनना देखना चाहते हैं तो आ, एक बहुत ही अच्छी मूवी है मंथन, जिसमें श्याम बेनेगल है, स्मिता पाटिल है, वो कायरा की कहानी है।
हम्म। ओके।
पर वो छोड़ दीजिए। जब कोऑपरेटिव बना तो कुरियन पूरी मिल्क इंडस्ट्री की बहुत ही सीरियसली स्टडी करने लगा।
हम्म। हम्म।
और जो कुछ भी अभी मैं कह रहा हूँ वो कुरियन से मैं सीखा हूँ।
ओके।
तो एक रात को, एक शाम को कुरियन और मैं साथ में बैठे थे और कुरियन ने पूछा, Bhaskar आपको मालूम नहीं हो, मालूम नहीं है, पर मैं कह रहा हूँ अगले दस साल में india दुनिया का सबसे बड़ा दूध milk producer हो जाएगा। अब कुरियन बहुत ही महान आदमी थे, तो मैंने आदर के साथ हाँ सर झुका, सर सर आगे पीछे किया।
हाँ बोले।
तो दो मिनट के लिए वो कुछ नहीं कहा, फिर गुस्से में अपना ग्लास थाम कर टेबल पर रखा। इसे तुम क्या सर, तुम गाय हो क्या, सर ऊपर नीचे करते हो, तुमने पूछा नहीं क्यों, कैसे? तो मैं चौंक गया, मैंने कहा सॉरी हाँ कैसे?
हम्म।
इसे देखो, अगर आप तो देखोगे इस, इस india में इंडियंस का सबसे इंपॉर्टेंट खाने की चीज़ क्या है? तो मैंने कहा गेहूं, वीट, जिससे आटा बनता है, जैसे चपाती बनती है, बाजरा, जवार, चावल, ये मेन आइटम्स है।
हम्म। हाँ स्टेपल हाँ ये मेन स्टेपल
और साथ साथ में वो सब्जी आती रहती है, सब्जी बनती रहती है।
हम्म।
बिल्कुल सही है। उसने कहा ठीक है, आपकी बात बिल्कुल ठीक है। india में कितने लोग हैं? मैंने कहा उस समय मैं नाइनटीन नाइन्टीज़ की बात करता, मैंने कहा आठ साढ़े आठ सौ करोड़ होंगे।
हम्म हम्म।
बोला हाँ बिल्कुल ठीक। अभी इतना याद रखो, आपको आपके पास साढ़े आठ सौ करोड़ लोग हैं। कोई भी सरकार जो होगी उसका पहला कर्तव्य यह है कि हर एक आदमी को खाने पीने के लिए रोटी मिले।
हम्म।
कुछ भी करेंगे पर आपकी रोटी को बंद नहीं करेंगे, नहीं तो आंदोलन होगा और सरकार मिटेगी।
हम्म। सही है।
इसीलिए फोकस रहेगा सरकार का कि खाना उत्पादन होगा और खाने के लिए गेहूं, चावल, ज्वार, बाजरा बनेगा।
हम्म।
मैं कहा ठीक है। इससे तुम्हें मालूम नहीं कि एक किलो चावल के लिए, एक किलो गेहूं के लिए आपका चार किलो भूसा निकलता है।
हम्म।
वो जो डांडी रहती है, फिर जो उसका हस्क रहता है, वो सब भूसा रहता है।
हम्म।
तो एक किलो चावल के लिए आपको चार किलो भूसा मिलता है। जो गाय को चबाने के लिए चाहिए वो हम फ्री निकालते हैं, वो हमारा बाय प्रोडक्ट है।
हम्म।
दूसरे देशों में गाय को संभालने के लिए उनको अलग ग्रो करना पड़ता है गाय को खाने के लिए। india में ग्रो करने की जरूरत नहीं है, उगाने की जरूरत नहीं है, वो बाय प्रोडक्ट है, उसका प्राइस तो हो गए पर actual cost of production zero है।
क्योंकि वो फ्री में मिलता। हाँ हाँ।
इसे ये फायदा जो भारत के पास है किसी के पास नहीं है। तो मैं सोचा, मैंने कहा सर पर चाइना, तो वहां से बोला हाँ तो ठीक हो, चाइना के पास ये एडवांटेज है क्योंकि चाइना भी राइस खाती है,
हम्म। हम्म।
पर यहाँ भगवान ने india पर ज़रा अपने आशीर्वाद दिए हैं। भगवान दयालु है क्योंकि चाइना दूध नहीं पी सकता, वो दूध उसमें उसके पेट में पचता नहीं है। india के लिए डोमेस्टिक मार्केट है मिल्क का। India is a natural beneficiary.
हम्म।
जो एडवांटेज india को मिलेगा वो चाइना को नहीं मिल सकता है। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि india दुनिया का सबसे ज़्यादा बड़ा प्रोड्यूसर हो सकता है क्योंकि हमने कोऑपरेटिव चालू किया है और कोऑपरेटिव में फार्मर की जो त, को, को जो का जो प्राइस मिलता है दूध के लिए वो इतना अच्छा है कि वो ज़्यादा ज़्यादा दूध प्रोड्यूस करेगा दिन बर दिन। अगर आपको मिल्क प्रोड्यूस ज़्यादा करना है तो उसके लिए तीन कंडीशन सबसे ज़रूरी है। एक, फार्मर को कभी नुकसान नहीं आना चाहिए।
हम्म।
हर साल प्राइस अगर ऊंचा नहीं बढ़ा सकते हो, गिरना कभी नहीं चाहिए। जिस दिन प्राइस गिरा, किसान अगले साल के लिए नया गाय नहीं खरीदेगा। तो एक आपको प्राइस स्टेबिलिटी लाना है।
हम्म। मिल्क में।
दूसरा, आपको देखना पड़ेगा कि मार्केट में डिमांड से, सप्लाई से ज़्यादा डिमांड होना चाहिए, तो आपको डिमांड क्रिएट करना पड़ेगा। और तीसरा कंडीशन यह है कि किसी को भी परमिशन नहीं दी जा, किसी को भी छूट नहीं दी जा, नहीं, नहीं, नहीं दी, दी जानी चाहिए जिससे वो मार्केट में फार्मर का प्राइस घटा सके। इसका मतलब इंपोर्ट्स नहीं अलाउ है।
मिल्क के।
इंपोर्ट्स अगर अलाउड है तो उसको संभालना पड़ेगा। कैसे संभालना पड़ेगा?
उसके लिए जब 1960s में जब कायरा कोऑपरेटिव बन चुका था तो लाल बहादुर शास्त्री वो पहला प्रधानमंत्री था जो अच्छी तरह समझा कि कुरियन का काम लाजवाब है और पूरे देश को बदल सकता है।
हम्म।
तो कुरियन से कहा, मैं आपकी जगह को देखना चाहता हूँ, अगर हो सके दो तीन दिन आपके किसानों के बीच में रह सकता हूँ। तो मुझे कुरियन हंसकर बोल रहा है, वो उसको मालूम नहीं था कि उसको झोपड़ी में रहना था, उसकी झोपड़ी में रहने के लिए कितना मैं सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स करना पड़ा, वो साधारण आदमी को कभी नहीं मिलेगा।
हाँ।
पर फिर भी शास्त्री की जिद थी तो झोपड़ी में रहा तीन चार दिन। हर एक दिन वो किसान खेतों में जाता था, किसानों से मिलता था, जहाँ से दूध कलेक्शन होता वो भी देख रहा था। और वो समझ गया जो कुरियन कर रहा था वो बिल्कुल अजीब था, अद्भुत था। उसे कुरियन, वो उसने तो शास्त्री ने कुरियन को बाद में लास्ट डे पर बोला, जो तुम कर रहे हो बहुत अच्छा है, जो कुछ भी सरकार कर सकती है आपके मदद के लिए मुझे कह दो, आपको जो कुछ भी चाहिए मुझे कहो, मैं करवा कर दिखाऊंगा।
हम्म। हम देंगे।
तो कुरियन ने शास्त्री कहा, मुझे कहा मेरी एक ही खाली रिक्वेस्ट है, नाइनटीन सिक्सटीज़ में मेरी खाली एक ही रिक्वेस्ट है। तो शायद बोले कहो, इसे मुझे एक नया ऑर्गेनाइजेशन की की स्थापना करना चाहता हूँ, उसे कह दीजिए NDDB, national dairy development board.
Okay.
मैं उसको सेटअप करना चाहता हूँ, उसके लिए आपका परमिशन चाहिए और उसके लिए उसका मेन कंडीशन, दो मेन कंडीशंस हैं। एक, जो भी इंपोर्ट आता है खरीदार के रूप में, आप खरीद रहे हो मार्केट से वो भी, और जो गिफ्ट देता है कोई देश, भारत पुअर, india पुअर देश है, उसको गिफ्ट के रूप में आप दूध का प्रोडक्ट्स दे रहे हो, जो भी गिफ्ट है वो भी एनडीडीबी को दिया जाएगा।
हम्म। हम्म। ओके।
और एनडीडीबी उसको मार्केट में बेचेगा खाली उस प्राइस पर जो किसानों को, जो किसानों के प्रोडक्ट्स बिकते हैं।
हम्म।
तो मार्केट का प्राइस कभी डिस्टर्ब नहीं करना है।
हम्म।
तो एक कंडीशन है कि आप इंपोर्ट्स अलाउ नहीं करोगे प्राइवेट सेक्टर से, और जहां भी इंपोर्ट्स गिफ्ट आएगा तो एनडीडीबी के थ्रू ही जाएगा।
ठीक है।
शास्त्री समझ गया। जब दिल्ली पहुंचा उसने सीधा चिट्ठी सबको लिखा, we are setting up a new organisation, और एनडीडीबी, एनडीडीबी पार्लियामेंट के एक्ट के द्वारा, a separate act of parliament, NDDB was created.
Hmm.
अब उन दिनों किसानों को ठीक प्राइस मिले, उसके पीछे भी एक फिलॉसफी थी। कुरियन ने सबसे पूछा, देखो भाई, अगर एक आदमी गाय रखता है, दूध प्रोड्यूस करता है और उसके बाद में आप आ रहे हो, मार्केट करते हो, एक और आदमी आता है, पैकेजिंग करता है, उन तीनों में से कौन सबसे इंपॉर्टेंट है? अगर सबसे पूछो, जो आदमी प्रोड्यूस करता है वो सबसे इंपॉर्टेंट है, उसके बगैर ना मार्केटिंग रहेगा ना पैकेजिंग रहेगा।
वो सबसे इम्पोर्टेंट है। कुछ भी नहीं रहेगा।
इस अगर वो सबसे वो प्रोड्यूस करता है और वो सबसे इंपॉर्टेंट है, उसका सबसे बड़ा शेयर मिलना चाहिए।
हम्म।
अब पूरे दुनिया में उन दिनों से आज तक वन थर्ड किसान को जाता है, वन थर्ड पैकेजिंग और प्रोसेसिंग के लिए जाता है और one third marketing and distribution के लिए जाता है। कुरियन से ये नहीं चलेगा, किसान को कम से कम पचास टक्का देना चाहिए। बोला यह असंभव है, उनको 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 भी पैसा चाहिए, तो भाई कुछ भी करो, पचास टक्का से कम अगर फार्मर को दोगे तो मैं तैयार नहीं हूँ।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने बोला हम नहीं कर सकते इसमें, तो इसलिए मत करो, मैं करके दिखाऊंगा।
ओके।
तो वहाँ कायरा में उसने अपना खुद प्रोसेसिंग यूनिट चालू किया, क्योंकि उसको मालूम था पास्चराइजेशन कैसे करना है।
हाँ।
खुद पैकेजिंग किया और उसने डिस्ट्रीब्यूशन लॉजिस्टिक्स का शुरू की शुरुआत उधर से की थी। आज किसान को मिनिमम सेवेंटी परसेंट, अधिकतर एटी फाइव परसेंट जो मार्केट प्राइस का है उसका शेयर मिलता है।
मिलता है।
उसने पूरी दुनिया की जो इकोनॉमिक्स थी बदल दी। उसने दिखाया दुनिया को जब तक किसान को ज़्यादा नहीं मिलेगा वो ज़्यादा प्रोड्यूस नहीं करेगा।
तो ये कोऑपरेटिव क्या नाम है इसका भी क्या है?
वो कायरा कोऑपरेटिव थी, फिर कायरा कोऑपरेटिव के बाद में दूसरी कोऑपरेटिव बनाया, फिर तीसरी कोऑपरेटिव बनाया, टोटल एटीन कोऑपरेटिव बनाए और वो सब एटीन कोऑपरेटिव को, को हार्मोनाइज करने के लिए कि सब सब साथ में काम करें, उसने एक फेडरेशन बनाया।
हम्म।
वो फेडरेशन का नाम था Gujarat cooperative milk marketing federation, GCMMF।
GCC है।
और अमूल जो ब्रांड है वो GCMMF संभालता है।
वो जी सी एम एफ है। हम्म।
तो जब भी जो भी प्रोडक्ट है GCMMF से निकलता है।
हम्म।
आज GCMMF दुनिया का सबसे बड़ा लॉजिस्टिक्स कंपनी है।
लॉजिस
आज जो अमूल है देश का नहीं पूरे एशिया का, शायद दुनिया का भी, पर एशिया का पक्का सबसे बड़ा एग्रीकल्चरल ब्रांड है।
आज 24 परसेंट जो मिल्क का है, जो पूरा मिल्क प्रोडक्शन है, 24 या 25 परसेंट अमूल ब्रांड के नाम से बिकता है india का।
वर्ल्ड का, india को।
ओके, और एक और चीज़ है कि अमूल जो ब्रांड है वो उसके अंदर उसके उसके अमूल ब्रांड से आप दूध बेचते हो, दही बेचते हो, जो भी मिल्क प्रोडक्ट है, आइसक्रीम है, वो सब अमूल के नाम पे जाता है।
हम्म।
आज जो है मिल्क का शेयर india के जीडीपी में 5.3 परसेंट है। मिल्क का शेयर जो जीडी जो अपने india के जीडीपी, एग्रीकल्चर के जीडीपी है, 24 परसेंट शेयर है।
हम्म।
क्वार्टर एग्रीकल्चर का जो जीडीपी शेयर है वो मिल्क के हाथ में है। और उतना ही नहीं, एक और चीज़ है कि जो मिल्क का जीडीपी है वो राइस और व्हीट को दोनों को जोड़ने के बाद मिल्क का शेयर ज़्यादा है।
ओके।
अगर आप सरकार को देखोगे, कोई भी सरकार 1960 से आज तक, जितना पार्लियामेंट में डिस्कशन होता है, जितना पैसा जाता है सरकार से, वो राइस और व्हीट के लिए ज़्यादा आता था, मिल्क के लिए कुछ नहीं।
हम्म।
और मिल्क सरकार के पैसे के का कोई भी पैसा नहीं लिया, विदाउट गवर्नमेंट सपोर्ट मिल्क इतना सबसे बड़ा इंडस्ट्री बन गया। जब कुरियन ने कहा 1990 में दुनिया का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर होगा, 2001 तक India became the largest producer of milk in the world,
बन गया। And we still are.
and we still are.
तो गवर्नमेंट क्या गलत कर रही है? You said कि
गुजरात आपको तीस रुपए से पैंतीस रुपए दूध देता है पर लीटर पर, उत्तर प्रदेश सोलह रुपए देता है।
आधा, आधे से भी कम।
अब चौदह रुपए, अब चौदह रुपये उसकी खर्ची होती है, खर्चा होता है दूध, गाय को संभालना, दूध निकालना, दूध पहुंचाना, उसको दो रुपये प्रॉफिट मिलते हैं।
हम्म।
तो मेरा मेरा हमेशा कहना था, इस किताब में लिखा हूँ, आप दो रुपये उसका प्रॉफिट है गुजरात उत्तर प्रदेश में, संख्या के मुताबिक उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ी पॉपुलेशन है।
हम्म।
आप उसको दो रुपये के बदले पच्चीस छब्बीस रुपये दे दो, तीस रुपये दे दो, उसका दो रुपये प्रॉफिट सडनली आप क्या क्या आता है, सोलह रुपये दे रहे हो, तो चौदह रुपये और दो सोलह रुपये उसका बन बन जाता है इनकम। तो दो रुपये से सोलह रुपये इनकम दुगना नहीं होता, आठ बार बंद हुए।
हम्म।
अगर मोदी सरकार कहती है कि हम फार्मर्स को डबल इनकम दोगे, डबल इनकम के बाद आप कुछ ना दे सकते, खाली कोऑपरेटिव बना दे, उनको ठीक प्राइस दो। पर वो जो बारह सोलह रुपये जो है वो आड़तिया लेकर जाता है, जो पॉलिटिशियन शेयर करता है।
हम्म।
आज उत्तर प्रदेश में सबसे कम पैसा दूध के लिए उत्तर प्रदेश के किसानों को मिलता है, गुजरात को ज़्यादा मिलता है। तमिलनाडु ने minimum price six twenty six rupees रखा है, महाराष्ट्र में एटीन रुपीज़ से ट्वेंटी रुपीज़ देते थे। फिर जब लास्ट टाइम इलेक्शन से पहले उन्होंने ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ का मिनिमम प्राइस रखा, तो महाराष्ट्र के कोऑपरेटिव सब सब चिल्लाए, ये ट्वेंटी सिक्स हमारे हमारे से पड़ता है, पड़, पड़, नहीं पड़ता है। तो सरकार ने बोला अच्छा हम पाँच रुपये सब्सिडी देंगे मिल्क पर। और महाराष्ट्र में पाँच रुपये सब्सिडी दिया, बेंगलोर में उन्होंने बोला हम पंद्रह रुपये सब्सिडी सब्सिडी देंगे। तो उनका कोऑपरेटिव कुरियन के कोऑपरेटिव से अलग था।
हम्म।
तो एक धक्का मिला महाराष्ट्र और कुरियन और और, और वेस्ट बंगाल के कोऑपरेटिव में, जहाँ उन्होंने कुरियन के मॉडल को, क्या को फॉलो करने के बदले अपना मॉडल निकाला जहाँ पॉलिटिशियंस को ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। उत्तर प्रदेश ने बिल्कुल सबसे ख़राब काम किया, वो है कोऑपरेटिव नहीं रखना है और फार्मर्स को ठीक प्राइस देना नहीं है। इसीलिए अगर आप देखोगे दूध का जो प्रोडक्शन इंक्रीज हो रहा है गुजरात में, वो प्रोडक्शन इंक्रीज उतना नहीं है जो उत्तर प्रदेश में है। पिछले चार पाँच साल में उत्तर गुजरात ज़्यादा दूध बना रहा है उत्तर प्रदेश से, महाराष्ट्र से।
क्योंकि फार्मर इंसेंटिवाइज है ज़्यादा करने के लिए।
अगर 40 साल से मुझे मालूम है हर साल मेरा प्राइस बढ़ने वाला है, तो मैं दूध क्यों नहीं ज़्यादा बनाऊं?
हम्म।
अब दूध में एक और खूबी है,
हम्म।
क्यों वो बहुत ज़रूरी है india के लिए। दूध में कम से कम 10 करोड़ फार्मर्स है।
हम्म।
एक फार्मर के पास पांच लोगों की फैमिली है, इसका 50 करोड़ लोग जिंदा है दूध के कारण। और दूध में कितना पैसा मिलता है? पुराने ज़माने में जब साइंस की टेक्नोलॉजी इतनी बड़ी नहीं थी, तो एक गाय से आपको करीबन तीस रुपये प्रॉफिट मिलता था पर डे, तीन सौ दिन के लिए, जब लैक्टेशन बंद होता था और नए इंसेमिनेशन की शुरुआत होती थी।
हम्म।
पर तीन सौ दिन के लिए आपको तीस रुपये मिलता था हर गाय के लिए।
हम्म।
अभी आप ज़रा सा उनका फीडिंग हैबिट बंद कर दो, चेंज कर लो, उसका कॉस्ट भी जोड़ो, और गाय को जितना ज़्यादा चलाओगे उतना ज़्यादा दूध पैदा करेगी।
हम्म।
तो बांध कर मत रखो, जैसा पुराने दिनों में गवैया गाय को लेकर जाता था गांव गांव से, वैसा करो। जितना चलेगी उतना दूध ज़्यादा देगी।
दूध देगी। हम्म।
और गाय के लिए वही है, भैंस के लिए भी वही है। और उससे आज जो प्रॉफिट है पिछले दस साल से, पंद्रह साल से, अगर ठीक खाना दोगे और ठीक चलाओगे तो, और उसका उसकी उसके उसके हेल्थ के बारे में देखोगे तो आप देखोगे कि गाय, हर एक गाय से, हर एक भैंस से कम से कम सौ रुपये हर दिन प्रॉफिट बनता है।
अभी गांव में आपके पास दो गाय है, आपके पास ज़मीन नहीं है पर आपके पास झोपड़ी है, झोपड़ी के पीछे आप बांधते हो और दि-, दिन में सब जहाँ भी उसको खाना है लेकर जाते संभाल के, कि वो प्लास्टिक नहीं खाए, खाली आ, आ, पत्ते आ, आ, खाए या कुछ और खाए या भूसा खाए।
हम्म।
सौ रुपये प्रॉफिट एक गाय का, दो सौ रुपये हर दिन उसे प्रॉफिट मिलता है। गांव के लिए बहुत अच्छा है। दो सौ रुपये बहुत, एक हज़ार से ज़्यादा है शहर के एक हज़ार से। और जो किसान है उसे मालूम नहीं किस तरह से बचत करना, तो वो ज़्यादा सोचते रहते छः महीने के लिए संभाल ले और फिर पैसे निकाल ले।
हम्म।
गेहूं का पैसा छः महीने में एक बार आता है, सब्जी का पैसा तीन महीने में एक बार आता है।
हम्म।
गाय ऐसी चीज़ है पैसे हर दिन आते हैं। तो किसान का जो डेली एक्सपेंडिचर है वो निकलता है गाय से। अगर आप जब मिल्क प्रोडक्शन खराब करोगे तो ये मान लो इस देश में आंदोलन होने वाला है। पचास करोड़ लोगों की जिंदगी दूध पर डिपेंडेंट है।
और गवर्नमेंट ये पॉलिसीज अभी सीरियसली नहीं ले रही है।
अच्छा, अभी यहां तक मैंने कह दिया। 2016 में हमने गाय हत्या के खिलाफ रूल्स निकाले।
हम्म।
तो मैंने इस किताब में लिखा था आपको जो भी कानून लाना है लाओ, पर किसानों को मत मारो।
हम्म।
जब गाय बूढ़ी हो जाती है तो उसको बेचने के लिए उसे उसे बीस हजार रुपये मिलते हैं एवरेज।
हम्म।
अगर आपको उसे बोलना है कि आप बेच नहीं सकते हो तो आपको उसको उसको बीस हजार दे दो। दिल्ली में जब मैं इस बुक बुक का उद्घाटन कर रहा था ओ आर एफ में, तो मुझे ओ आर एफ के ऑर्गेनाइजर ने बोला कि आपको कोई बड़े आदमी मिलना चाहते हैं, उनसे ज़रा मिल लीजिए। मैंने कहा नहीं, लॉन्च के बाद। तो मैं समझ गया पॉलिटिशियंस हैं, तो मैं मेरे डिस्कशन के बैठे थे आगे आगे और मुझे घूर कर देख रहे थे। और मीटिंग के बाद मुझे मिले, बोले साहब जी आप जो कह रहे हैं वो गलत है। मैंने कहा क्या गलत है? बोला गौ अपनी माँ जैसी है। मैंने कहा रुको रुको रुको, एक चीज़ याद रखो, मैं अपनी माँ को खरीदता नहीं हूँ, मैं गाय खरीदता हूँ। जहाँ खरीदारी होती है वहाँ व्यापार होता है। आप ऐसा नहीं कह सकते मैं गाय खरीदूं पर व्यापार नहीं करूं, वो गलत है। आपको कानून लाना है कानून लाओ, पर उसको बीस हजार दो। नो, पर गौमूत्र उसके जो आ, आ, जो जो उसका गोबर है उससे पैसे बनते हैं। मैं कहा आप ले लो ना, आप पैसे बनाओ, आप धनी हो गए, मैं ताली मारूंगा और क्या। आप किसान को क्यों कह रहे हो कि, कि अलग तरीके से पैसे बनाने? वो एक ही तरीका जानता है, वो दूध। जब गाय बूढ़ी हो जाती है वो पूरा बूढ़ी गाय को बेच देता है और नई गाय खरीदता है। अब आप उसके बीस हज़ार रोकोगे, नई गाय नई गाय नहीं खरीद सकता है। आप किसान को मार रहे हो ना। आज मैं वापस हमेशा जब भी आर्टिकल लिखता हूँ, मैं कहता, मैं वही कहता हूँ कि आप सरकार हो, आप कोई भी कानून ला सकते हो, कानून लाओ पर कॉम्पेंसेशन के बगैर नहीं। कॉम्पेंसेशन होना चाहिए। जहां आदमी को पेट में लात लात मिल, मिल लग रही है उसको बीस हजार दे दो। और गाय का संभालना आपका काम है, उसमें ज़्यादा खर्चा होता है। और आज जो लंपी आ, आ, लंपी काउ डिजीज आया है जिसके कारण गाय इतना दूध नहीं देती है, भैंस इतना दूध नहीं देती, उसका कारण यही है आप बूढ़ी गाय के साथ उसके बिठाते हो। अब जो बूढ़ी गाय है उसको डिजीज होने वाला है, उस पर खर्चा करना करना ज़रूरी है, उसको आइसोलेट करना ज़रूरी है। अब किसान के पास चारा नहीं है ये सब करने के लिए। आप अपना कानून लाओ, आपको जो आपकी जो भी सभ्यता है उसका पालन करो, पर किसान को मत मारो। और ये किसान को मारने के लिए, मारने के बाद उसके कॉन्सिक्वेंसेस और भी थे कि एक आपने बोला गाय को बेचना नहीं है तो सभी भैंस की तरफ जाने लगे, भैंस की भैंस का वो पॉपुलेशन बढ़ रहा है, पर जब ट्रेडर भैंस की मांस को लेकर जा रहा है तो गौरक्षक रास्ते में बोलते हैं नहीं उसमें गाय का मांस है, उसको रोको, उसका फोरेंसिक कराओ। अरे इस देश में फोरेंसिक्स ह्यूमंस के लिए नहीं है, आदमी के लिए नहीं है, आप उसके फोरेंसिक्स जा, जानवर के लिए रखोगे क्या? और चार दिन के लिए बिना रेफ्रिजरेशन वो गाड़ी उधर रुकी हुई है, जो भी मांस है वो खराब हो जाएगा, कोई खाएगा नहीं। तो लॉस किसको हुआ? ट्रेडर को हुआ। ट्रेडर को लॉस होगा तो वो खरीदेगा नहीं, तो वापस किसान को मार मिल रही है। और तीसरा उसका कॉन्सिक्वेंस रहता है कि india का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर खाली तीन इंडस्ट्रीज थे, एक था गारमेंट्स टेक्सटाइल्स, दूसरा था लेदर और तीसरा था diamonds. Leather is a man power is a labour intensive industry, क्योंकि आप उसे अलाउ नहीं करते। आपका मीट एक्स बीफ एक्सपोर्ट्स कम हुआ है, आपका लेदर एक्सपोर्ट्स कम हुआ है, वो सबसे बड़ा export इंडस्ट्री है, आपने उसको रोका है और एम्प्लॉयमेंट रोका है, आज अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है। अगर इस देश का कल्याण होना है, आपको एक लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्रीज को ज़्यादा रिस्पेक्ट देना है, दूसरा किसानों को मारो मत। ये जो गौ हत्या के, के रूल्स हैं वो किसानों को मार रही है। अगर आपको कानून लाना है तो आप कानून लाओ, आप गाय ले लो और किसान को बीस हजार दो।
क्योंकि वो क्योंकि वो पैसे से किसान नई गाय खरीदता है, नई भैंस खरीदता है। कुरियन ने जो किया, उसने एक चीज किया, किसानों को कैसे ज्यादा पैसा मिले सरकार से लेने के बगैर। आप आत्मनिर्भरता की बात कर रहे हो, कुरियन ने आत्मनिर्भरता सिखाई। 1950s, 1960s, 1970s उन्होंने ज़्यादा सिखाया।
Yeah.
आप उसको भी तोड़ रहे हो। सब्सिडी बहुत खतरनाक चीज़ है। वो मिठाई की तरह आप टंगा रहे हो, वो बच्चे के दांत जाएंगे। कुरियन ने यह सिखाया कि इंपोर्ट्स मत करो। अभी 2019 में, 2018 RCEP regional cooperative economic partnership की बात चल रही थी और पीयूष पटेल, पीयूष गोयल जाकर बोले हाँ हम न्यूजीलैंड से पाँच टका उनका इंपोर्ट्स लेंगे। सोधी जो उस समय मुख्य था GCMMF के, अमूल के आ, का कस्टोडियन था, R S Sodhi, उसने प्रेजेंटेशन भेजा कि एक टक्का भी लोगे इंपोर्ट के रूप में वो देश को बर्बाद करेगा, किसानों को मारेगा।
R S O D.
उसका कारण ये है कि जब गाय दूध देती है, भैंस दूध देता है, तो गर्मी के मौसम में कम देता है, सर्दी के मौसम में ज़्यादा देता है। तो जब भी सरप्लस दूध रहता है विंटर मंथ्स में, आप वो सरप्लस मिल्क को पाउडर में कन्वर्ट करते हो, पाउडर को प्रिजर्व करते हो, और गर्मी के मंथ्स में जो दूध उत्पादन कम रहता है तो आप उसको मिक्स करके रिकॉन्स्टिट्यूटेड मिल्क में बेचते हो।
Hmm.
तो उसी से उसी तरह आप बैलेंस करते हो। और जहाँ प्रोडक्शन ज़्यादा रहता है उसको आप आइसक्रीम बनाते हो, उसको आप चीज़ बनाते हो, उसको बटर बनाते हो। ये बहुत अच्छी तरह बैलेंस किया जाए किया जाता है। अगर आप अचानक इंपोर्ट अलाउ करोगे पूरा बैलेंस जाएगा। और जिस तरीके से कुरियन ने इस इंडस्ट्री को बचाया है, ये सरकार बचा नहीं सकी तेल के इंडस्ट्री को। 1960s में हमारा 70% डोमेस्टिक प्रोडक्शन था ऑयल सीड्स का। आप इंपोर्ट करके कम भाव में बेच रहे थे, किसानों ने ऑयल सीड्स बोना कम कम कर दिया।
बनाना बंद कर।
आज हम 80% इंपोर्ट कर रहे हैं। आप इंपोर्ट करोगे और किसान के मार्केट प्राइसिंग को तोड़ोगे तो क्यों बना, क्यों उगाएगा वो, क्यों बोएगा वो सीड्स? वो बीज बो, बो, बोना बंद करेगा। आपको सीखना है क्या क्या आप किस तरीके से आप डिस्ट्रॉय कर सकते हो इंडस्ट्री को। आप खाली एडिबल ऑयल को देखो, 80% हम इंपोर्ट कर रहे हैं। मैंने कहा इंपोर्ट करने में आप खाली आप हम उसको गारंटी दो ना, आप इतना ज़्यादा पैसा दोगे अगले पाँच साल के लिए।
और पाँच साल के बंद करो इंपोर्ट, और इंपोर्ट बंद अलाउ भी करोगे, एनडीडीबी जैसे ऑर्गेनाइजेशन में मार्केट प्राइस में बेचो, ट्रेडर को अलाउ मत करो मार्केट प्राइस तोड़ने के लिए।
क्योंकि बट अगर इम्पोर्ट बंद कर देंगे तो फेयर ट्रेड नहीं होगा ना वर्ल्ड वाइड।
तो आप एनडीडीबी ने क्या किया, सरकार के पैसे लेने के बदले एनडीडीबी के सेल्फ फाइनेंसिंग, तो आपका जो भी इंपोर्ट है मैं इधर रहूँगा रखूँगा और लूँगा इंपोर्ट्स, पर मैं मार्केट प्राइस में बेचूंगा, किसानों का प्राइस नहीं तोड़ूंगा। वो वर्ल्ड ट्रेड के खिलाफ नहीं है। तो बैन मत करो, बैन प्राइवेट इंपोर्टर से बैन करो, पर एनडीडीबी जैसा ऑर्गेनाइजेशन तेल के लिए बनाओ जो सेल्फ फाइनेंसिंग हो, सरकार से पैसा नहीं लेता है और जो भी सरप्लस आता है वो किसानों के लिए जाता है, वो अलाउड है। कुरियन ने जो क्रिएट किया, जब जो शुरुआत की, सब पूरी दुनिया चौंक गई, क्योंकि वो बिल्कुल वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के रूल्स के मुताबिक था, एक भी रूल तोड़ा नहीं। पर सरकार की इच्छा है कि जहां भी हो मुझे अपनी उंगली लगाना है, जहां भी है उधर से मुझे फायदा निकालना है, जो भी किसान है उसका वोट चाहिए, वोट चाहिए इसका मतलब मुझे उसे पैसा देना है। एनडीडीबी क्यों पैसा दे, मैं दूंगा ना। ये राजनीति ने जिस तरीके से किसानों से खेला है वो अच्छा नहीं है देश के लिए, क्योंकि आज पचास टक्का जो पॉपुलेशन है वो वो रूरल पॉपुलेशन है। जो रूरल पॉपुलेशन है वो कंज्यूमर्स है, जो कंज्यूमर्स है उनको परचेसिंग पावर मिलता है, उनका परचेसिंग पावर दूध से आता है। अगर वो परचेसिंग पावर कम होता है वो नहीं खरीदता है, इंडस्ट्री को अफेक्ट होता है, आपका पूरा इकोनॉमिक डिक्लाइन 1916 से देखिए जीडीपी का ग्रोथ रेट कम हो रहा है, कम हो रहा है, कम हो रहा है, कम हो रहा है। उसका एक मुख्य कारण यह है कि आपने किसानों का परचेसिंग पावर तोड़ा है।
तो do you think, just on a slightly diverse topic related to this as only, do you think कि गवर्नमेंट को जैसे चाइना करती है कि बाहर के लोगों को मतलब प्रोटेक्ट करके रखती है चाइना अपनी अपनी कंट्री को, इतने ज़्यादा इंपोर्ट्स अलाउ नहीं करती, इतनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी बाहर की अलाउ नहीं करती, इतनी ज़्यादा बाहर की और जो भी चीज़ चाइना के पास नहीं है सिर्फ वही अलाउ करती है, बाकी सारी चीज़ें गार्ड करके रखती है कि सेल्फ रिलायंट कंट्री के अंदर ही जो लोग उगाएंगे या प्रोडक्ट प्रोड्यूस करेंगे उसी को हम यूज़ करेंगे। Do you think that India को भी ऐसा करना चाहिए?
करना चाहिए पर थोड़ी समझदारी से। मैं समझा, मैं दो, मैं दो उदाहरण दूंगा।
हम्म।
आज हम चावल export करते हैं।
क्योंकि I just frame this properly, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बिजनेसमैन भी जो हैं वो लोग भी यही बोलते हैं कि चाइना के पास अनफेयर एडवांटेज है बिकॉज़ उनकी गवर्नमेंट कंट्रोल करके रखती है कि बाहर का कोई भी आके आदमी अंदर आके बाहर से इतना पैसा ला के मार्केट को गड़बड़ाए गड़बड़ नहीं कर सकता।
बिल्कुल
जैसे if you look at modern startups को भी आप देखोगे तो अमेज़ॉन आया india का नंबर वन प्लेयर बन गया राइट इंडियन के इंडियन प्लेयर्स जितने भी थे ई कॉमर्स में वो ख़त्म होते गए। बट अमेज़ॉन को एंट्री नहीं मिली चाइना में तभी वहाँ से प्लेयर उठ के आया अलीबाबा। ऐसे बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ हैं बहुत सारी टेक्नोलॉजी कंपनीज़ हैं जिनको अनफेयर एडवांटेज मिला और वो चाइना में आज खुद का उन्होंने इकोसिस्टम बना दिया बट वो india में नहीं बना पाए।
बिल्कुल। अभी चाइना में अलीबाबा है, अब माइट माइटोन है, पिंडोडो है, तीनों एक दूसरे से कम्पीट करते हैं, पर बाहर का नहीं, बाहर का आएगा उस समय जब ये ये खुद मजबूत हो जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
कोरियन यही कहता था, जब तक फार्मर मजबूत नहीं होगा तब तक आपको उनको प्रोटेक्ट करना पड़ेगा, देश पहला रहता है। अगर आपके पास खाना नहीं है तो आप पुराने ज़माने के जैसे जाओगे का भिखारी बनकर सब मुझे खाना चाहिए। एक और उदाहरण दे रहा हूँ, आज हम चावल export कर रहे हैं और चाइना आप, आपसे चावल खरीदने के लिए हमेशा तैयार है।
हम्म।
अब चाइना के पास तीन गुना ज़मीन है india से, india के तुलना में।
हम्म।
चाइना क्यों आज चावल नहीं उगा रहा है? उसको मालूम है हर एक किलो चावल के लिए आपको दो हज़ार लीटर पानी देना पड़ता है और पानी की कीमत चाइना जानता है।
हम्म।
हम पानी हम पानी पर कोई प्राइस रखते नहीं है, फुकट में जा रहा है। तो पहला सब्सिडी जो फार्मर को मिल रहा है वो फर्टिलाइजर है, वो पानी है, वो बिजली है। उस सब्सिडी से भी जो प्राइस से, जो जिस प्राइस पर आप चावल बेचते हो देश में, वो इंटरनेशनल प्राइस से ऊंचा है। फिर अब export करते हो वापस सब्सिडी दे रहे हो, चाइना खुश है, india के सब्सिडी से मुझे चावल मिल रहा है। अगर india में समझदारी है, प्राइस आप वाटर को प्राइस करोगे,
हम्म। बट पानी पे अगर प्राइस कर देंगे तो बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट नहीं होने लग जाएंगे।
प्राइसिंग अलग अलग तरीके से हो सकता है। आपको इतना प्राइस मिलेगा। इस ले ले लो, लो महाराष्ट्र की बात, महाराष्ट्र में इतना पैसा, इतना पानी निकलता है, इतना पानी हम सिटीजन के देंगे, इतना पानी हम इंडस्ट्री को देंगे, इतना पानी हम एग्रीकल्चर देंगे, किस किस एग्रीकल्चर क्रॉप के लिए कितना देंगे, इतना कोटा आपका पानी है, उसके बाद आपको ये प्राइस भरना पड़ेगा।
तो लोग प्रोटेस्ट नहीं करेंगे इस पे कि पानी पे भी चार्ज लगा दिया?
आपके पास पानी है तो लेकर आओ, ग्राउंड वाटर को बंद करो, ग्राउंड वाटर निकालोगे तो जैसे आपका वो उत्तराखंड में ज़मीन नीचे चले गई, वही होगा इधर।
और जितना आप ज़मीन का पानी निकालोगे उतना नमक आएगा ज़मीन में, और जो भी पानी मिलता है ज़मीन से वो सब खारी हो जाएगा। आप आज के लिए जीना चाहते हैं, कल के लिए आप क्या, आप कुछ रखना नहीं चाहते हो क्या?
ओके, लास्ट टाइम मुझे याद है अपन ने एक बात करी थी पानी पे, now that you are talking, okay, and you talked about कि india के पास ब्रह्मपुत्र है एंड चाइना और रशिया india से कभी भी हमेशा बना के ही रखेंगे, कभी भी अटैक नहीं करेंगे, कभी लड़ाई नहीं करेंगे, क्योंकि सबसे बड़ा लैंड जो वाटर रिजर्व है वो india के पास ही है।
<laughs> कहिए, मैं बताऊंगा फिर।
हम्म, तो आप मुझे बताओ इसके बारे में कि वाटर।
देखिए पानी, पानी के बारे में इसमें, इसमें चैप्टर पेज 104
हम्म,
में आप एक टेबल देखोगे।
104।
हाँ, मुझे पेज याद है।
हम्म, वाओ।
<laughs> ओके,
Countries and their DNA.
अगर आप देखोगे एक जगह है water as a percentage of land,
हम्म, या
आप वो नंबर देखिए,
india में 9.6,
india वाज 9.6, आप यूएसए का देखिए
7,
7 है, और चाइना का देखिए
2.8
किसके पास ज्यादा पानी है,
india के पास।
परसेंटेज वाइज india के पास।
हम्म,
अभी चाइना की जमीन 3 गुना है, अभी अमेरिका की जमीन 3 गुना है।
आ, हम्म,
आप रशिया का देखिए 13% और जमीन देखिए 3 गुना अमेरिका का, 3 गुना चाइना का, इसका मतलब 9 टाइम्स बिगर देन india.
13। हम्म,
सबसे ज्यादा पानी रशिया के पास है। Russia is the world's largest fresh water reserves. दुनिया का सबसे बड़ा लेक है वो है लेक बाइताल,
हम्म,
रशिया में। चाइना के पास सबसे कम पानी है।
ओके,
और पुराने, पुराने जमाने में हम सोचते थे चाइना अपनी ब्रह्मपुत्र को निगल लेगा,
हम्म,
क्योंकि 2/3 of Brahmaputra is in China, only 1/3 is in India.
या, हम्म,
मैंने कहा कभी कोई भगवान दयालु है हमारे। और जब पहला स्टडी हुआ, हाइड्रोलॉजिकल स्टडी हुआ 2000 में, 2001, 2002 में हुआ, तो मालूम पड़ा कि ब्रह्मपुत्र 2/3 चाइना में हुआ और water collection in China is only 20%. 60% of the water collection in Brahmaputra comes from Arunachal Pradesh
okay,
और 20% बाकी भारत में।
हम्म,
इसीलिए अभी झगड़ा चल रहा है अरुणाचल प्रदेश के ऊपर पानी। चाइना के पास पानी कम है।
हम्म,
और 2009 में मैंने लिखा था, इसमें रेफरेंस दिया है, 2009 में मैं मिंट में लिखा, कि चाइना india से झगड़ा ज़्यादा नहीं करेगा क्योंकि उसको india का मार्केट में मा, मा, मार्केट पर थोड़ा ध्यान है।
हाँ।
और उसे पानी चाहिए। सबसे अच्छा सुझाव यही रहेगा कि चाइना और रशिया एक दूसरे से बात करें और चाइना और रशिया से पानी ले।
हम्म।
उस समय सभी लोग मुझसे उस पर हंसने लगे क्योंकि चाइना और रशिया के बीच में रिश्ते खराब थे। जब मैं 2014 में गया था चाइना में, उधर भाषण दिया, मैंने कहा, एक लेक्चर दिया था, मैंने कहा आप लोग कोई ना कोई समय रशिया से बात करोगे पानी लेने के लिए। तो वहाँ मेरी काफ़ी निंदा की उन्होंने, बोले नहीं हो नहीं सकता है। मैंने कहा होगा। और थैंक्स टू यूक्रेन वॉर जो कुछ भी है, पर यूक्रेन वॉर से पहले भी 2018 में चाइना और रशिया ने एग्रीमेंट साइन किया और उधर से सीधा कनाल बनाने के लिए बात चा, चालू हुई, काम चालू हुआ है। लेक बाइताल से पूरा पानी आएगा चाइना में और चाइना में सेंट्रल चाइना में। और वापस मैं एक और प्रेडिक्शन कर रहा हूँ कि जब पा, जहाँ पानी आएगा वहाँ लोग आएंगे, वहाँ तरक्की होगी। अगले दस साल में चाइना में एक और इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आएगा जहाँ सेंट्रल चाइना में इंडस्ट्रीज आएगी क्योंकि पानी है। और रशिया और चाइना और भी करीब होंगे क्योंकि चाइना रशिया पर डिपेंड करेगा पानी के लिए, ऑयल के लिए, गैस के लिए। और चाइना कभी नहीं चाहेगा कि रशिया डूब जाए क्योंकि उसे अमेरिका का सामना नहीं करना पड़ेगा।
हम्म।
इसलिए चाइना रशिया को प्रोटेक्ट करेगा। और चाइना ये नहीं चाहेगा कि india डूबे क्योंकि उसे यूएसए नहीं चाहिए इधर। तो चाइना अपना खेल खेल रहा है, india को अपना खेल खेलना पड़ेगा। पर चाइना हमेशा दुश्मन नहीं रहता है और चाइना हमेशा दोस्त भी नहीं रहता है, वो कॉम्पिटिटर रहेगा। हमें अपनी निगरानी रखेगी, रखना पड़ेगा जैसे वो अपनी निगरानी रखना। और एक और चीज़ याद रखिए, आप उस टेबल में देखिए, लेबर डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन देखिए, india 104, india का पॉपुलेशन डेंसिटी देखिए,
Population millions, density square meter.
हाँ
Density square meter देखो, india का is 399.3, 145,
हाँ, चाइना का देखिए 145, डेंसिटी पॉपुलेशन चाइना में कम है।
Hmm.
और बांग्लादेश का देखिए,
1106.
बांग्लादेश का डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन इतना बड़ा है, उसके बावजूद, बावजूद बांग्लादेश में GDP per capita is higher than India. इसका बांग्लादेश की इकोनॉमिक पॉलिसी बेहतर है india से।
वहाँ तरक्की हो रही है। क्या?
तो ऐसा क्या डिफरेंस है जो बांग्लादेश और india में है कि बांग्लादेश की जो इन जीडीपी है वो बेटर है india से?
नहीं, जीडीपी कम है क्योंकि उसकी संख्या कम है Per capita.
Per capita income, sorry.
जब बांग्लादेश की ज़मीन कम है, पर बांग्लादेश का वाटर देखिए india से कम है परसेंटेज।
Hmm.
बांग्लादेश में
Bangladesh water is 6.4, 9.6.
six point india का नाइन है। अब india के पास बड़ी ज़मीन है पर उसका नाइन परसेंट वाटर है जो काफ़ी है, पर हम वाटर को, वाटर की निंदा कर रहे हैं, वाटर का अब्यूज़ कर रहे हैं, वाटर को वेस्ट कर रहे हैं। अब गंगा देखिए ना, एक बार जो है, क्या आप क्या कहते हैं, नमामि गंगे, हम गंगा को साफ करेंगे। आप इसराइली से बात करेंगे, वो हंसकर बोलेंगे आप मुझे हम, हमें बुलाए हैं साफ करने के, हम साफ कर रहे हैं, पैसे मिल रहे हैं हमें। पर साफ तब होगा जब आप बंद करोगे ना, जो गंदगी आ रही है गंगा में उसको पहले बंद करो, उसके बाद में सफाई होती है ना। एक जगह सफाई हो रही है, ऊपर से गंदगी और भी भेज रहे हो।
तो डिफरेंस वैसे डिफरेंस क्या है india और बांग्लादेश में?
पॉलिसी फ्रेमवर्क, जैसे मैंने कहा पानी के लिए गंदगी पहले बंद करो, वो हम करने, करने के लिए तैयार नहीं है क्योंकि मैं पॉलिटिकल कनेक्शन और प्रॉफिट्स बन रहे हैं। गंदगी बंद करोगे तो मुझे अपना सीवेज टैंक बनाना पड़ेगा, सेप्टिक टैंक बनाना पड़ेगा, उसमें खर्चा रहता है, मुझे खर्चा करने के लिए अच्छा नहीं है, भेजो ना पानी। दूसरी चीज़, जब से शेख हसीना आई है तब से फंडामेंटलिज्म अलाउड नहीं है।
ओके।
बांग्लादेश कॉन्स्टिट्यूशन कहता है हम इस्लामिक रिपब्लिक है, पर बांग्लादेश कॉन्स्टिट्यूशन ये भी कहता है कि आपकी जो भी रिलीजन है आपको फ्रीडम है उसका प्रचार करने के लिए। तो आपने अपने आप अपने मंदिर में अगर दूसरों को बता सकते हैं हिंदुइज्म कितना अच्छा है, आप कानून के अंदर हो, पर आप जलूस निकालोगे तो गलत हो। और जहां भी आंदोलन हुआ है शेख हसीना उन्हें सीधा जेल में भेजी है, क्योंकि फंडामेंटलिज्म देश को बर्बाद करती है।
हम्म।
तीसरी चीज, बांग्लादेश ने फोकस किया स्कूल education पर। अब परसों के दिन मैंने एक आर्टिकल लिखा है, मैं आपको भेज दूंगा। india का GER, gross enrolment ratio schools में 27% है, और आप कहते हो आपका लिटरेसी 74% है। 27 और 74 काफ़ी डिफरेंस है। और कारण यह है कि आपका जो लिटरेसी सेंसस बना रही है उसका कंडीशन खाली यह है कि आप अपना नाम लिखना और पढ़ना जानते हो। तो अगर मेरा नाम राम है, मुझे खाली तीन अक्षर सीखना है, तीन अक्षर लिखना है, तीन अक्षर पढ़ना है, और मैं लिटरेट हूँ। आपका डेफिनेशन गलत है ना। india की लिटरेसी बहुत खराब है, Bangladesh school education is much better.
तो आपका education अच्छा है, आपका फंडामेंटल कंट्रोल में थोड़ा है, और आपका फोकस है जितना भी उत्पादन कर सको। वहाँ एक फैक्ट्री जो गारमेंट्स की है उसमें ग्यारह हज़ार लोग काम करते हैं, यूनियनिज्म नहीं है।
हम्म।
आप बोले लेबर एक्सप्लॉयटेशन है, देश को जीना जीतना जीना है, देश को export करना है। आज स्थिति ऐसी है, आप जाओ दुबई में, मैं दुबई जाता हूँ कई बार, आप भी जाते होंगे। मैं मेरा एक बार मैं पिछले छः महीने पहले मेरे पास मेरा जो ड्राइवर था टैक्सी वाला, वो बांग्लादेश से था। तो मैंने कहा आपके कितने साथी इधर है? बोले साथी है पर कम नंबर्स कम हो रहे हैं। क्यों? बोले आजकल दुबई में कोई बांग्लादेशी आता नहीं है क्योंकि बांग्लादेश की सैलरीज दुबई की सैलरी से अच्छा है। शुरुआत में एक्सप्लॉयटेशन होता है, धीरे धीरे सब बढ़ता है। इसलिए बांग्लादेश में थोड़ी आप देखोगे वो आपका जो डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन है वो ज़्यादा होने के बावजूद उन्होंने इतना किया है।
हम्म।
पानी ज़रूरी है और इसीलिए मैं कह, मैं वापस कह रहा हूँ, चाइना रशिया पर डिपेंड करेगा और चाइना नहीं चाहेगा कि रशिया डूबे, और रशिया नहीं चाहेगा कि चाइना बहुत महत्वपूर्ण। और चाइना की डेंसिटी पॉपुलेशन देख लीजिए, दुनिया में सबसे खराब डेंसिटी पॉपुलेशन रशिया की है,
एट पॉइंट फोर हाँ।
8.4 india के 300 के खिलाफ के सामने,
Three ninety nine India almost four hundred
400। तो अगर 8.4 है, उनके पास लोग नहीं हैं, उनके पास ज़मीन है नाइन टाइम्स ज़्यादा india से।
ज़मीन है बहुत ज़मीन।
It is the largest reserve of gold, of oil, of what you call it, precious metals, पर उनके पास लोग नहीं हैं। तो मैं पिछले पंद्रह साल से नाइन टू थाउजेंड नाइन से कह रहा हूँ सरकार को, रशिया के साथ बात करो, जैसे सऊदी अरेबिया में लेबर कैंप बनाया है, आप इंडियंस को भेजो खान चालू करने के लिए, कोयला निकालने के लिए, सोना निकालने के लिए, जो भी प्रेशियस मेटल्स है वो निकालने के लिए, और जॉइंट प्रोडक्शन सिस्टम चालू करो। जैसे हमने तेल में किया है, आधे जो रशिया के जो ऑयल फील्ड्स है उसमें इंडियन ओएनजीसी का ओवीएल पार्टनर है। आप उसी तरह कर लो ना। अब रशिया कई बार चाहता है, चाइना से पूछे, पर चाइना उसके बाजू का नेबर है, एक बार चाइना के लोग आ गए तो निकलेंगे नहीं, वो स्क्वाटर्स बन जाएंगे, और रशिया वो नहीं चाहता है। पर india के लोग दूर हैं, इसलिए उसको बुलाएंगे क्योंकि वो हमेशा उधर रह नहीं सकते हैं, कॉमन बॉर्डर नहीं है, उनको भेजा जा सकता है।
हम्म।
अपने पॉलिसीज थोड़े बदलने चाहिए, उससे india के लिए जॉब मिलेंगे, रशिया मजबूत हो जाता है।
हम्म।
रशिया और india जितने करीब हो जाएंगे, चाइना बीच में अटका है।
तो india वैसे वर्ल्ड लीडर कैसे बनेगा? Let's talk about that, क्योंकि अभी
देखो, वर्ल्ड लीडर बनने के लिए तीन चीज चाहिए।
हम्म।
एक, आपके पास धन चाहिए। अब धन दो तरीके के रहते हैं, एक धनी का धन है और पूरे देश का धन है। क्योंकि india के पास 140 करोड़, 140 करोड़ लोग हैं।
हम्म।
हर एक आदमी अगर एक दो रुपए देता है सरकार को टैक्सेस में, इनडायरेक्ट टैक्सेस, माचिस खरीदा तो उसके ऊपर जीएसटी आता है, कुछ भी खरीदा जीएसटी आता है, तो सरकार की आमदनी बनती है।
हाँ हाँ हाँ। हम्म।
तो भारत ऐसा देश बना है जहाँ सरकार अमीर है और लोग गरीब हैं, क्योंकि एक एक रुपये जाता है सरकार अमीर हो जाती है।
हम्म।
तो अगर india का जीडीपी बढ़ता है, सरकार अमीर है और लोग गरीब है। आपको लोगों को बढ़ाना है। जब लोग बढ़ जाएंगे, लोगों के पास धन ज्यादा हो, सरकार का भी धन बढ़ेगा। पर तब आत्मनिर्भरता का मान का, का मीनिंग सच रहेगा। दूसरी चीज़ है education. आपका स्कूल education, मैं जो तीन चार दिन पहले education पर आर्टिकल भेजा हूँ, अभी भेज दूंगा इस सेशन के बाद, आप उसको पढ़िए। चार चार्ट्स हैं। एक चार्ट है जी आर पर, दूसरा चार्ट है वन टीचर स्कूल। स्कूल्स में टीचर नहीं है, एक टीचर से स्कूल पर चलता है, वही टीचर सभी क्लास को सिखाता है, वही टीचर सब सब्जेक्ट सिखाता है। उसकी संख्या देखिए कितने स्कूल्स है, पांच लाख के ऊपर है। तीसरा प्रॉब्लम है साइंस लेबोरेटरीज। खाली चालीस टका सरकारी स्कूल में चाहिए साइंस लेबोरेटरी है। आप केमिस्ट्री कैसे सीखोगे? बर्तनों से, घर में, चूल्हे पर। जहां साइंस नहीं है वहां आपका आइडियोलॉजी आएगा। आप ज्यादा समय निकाल रहे हो किसकी, किसका इतिहास लिखने के लिए, कौन सी भाषा सिखाने के लिए, कौन से रास्ते का नाम बदलने के लिए, कौन से इलाके का नाम बदलने के लिए, शहर का नाम बदलोगे। अरे साइंस सिखाओ ना। साइंस में न धर्म है न जाति है, पर साइंस के बगैर आप बढ़ोगे नहीं। और चौथा चीज़ है इंटरनेट। खाली दस टके इंटर, स्कूलों में इंटरनेट है सरकारी स्कूल्स के। और आप कहते हो पूरा दुनिया को हम सिखाएंगे, अरे तुम्हारे खुद के लोग को जानते हैं, खुद जानते नहीं है, और वो वोटर्स है, तो अल्प बुद्धि वाले आपको वोट करेंगे।
जब तक आप education इंप्रूव नहीं कर सकते हो तब तक वो सवाल नहीं पूछेंगे, वो ठीक तरह चुनेंगे नहीं, तब तक वो खुद आत्मनिर्भर नहीं होंगे। उनको सरकार से डोल चाहिए। इसलिए किसानों, साधारण आदमी, वो सब जरूरी है। सबको अपना सरकार से पैसा नहीं लेना चाहिए, पर सरकार को वोट चाहिए तो पैसे देगी। सरकार का स्वार्थ रहता है कि मुझे पैसे देने हैं, वोट लेने हैं। और एक सरकार की नहीं, सभी सरकार।
I read an article yesterday, okay, where it said कि india अभी इस this year, in fact next for next five year, सबसे मेजर प्रोडक्शन हमारे ही होने वाला है। Around the world India is gonna be the largest producers for everything in in total, right? हमारे बाद बाकी सारी कंट्रीज़ हैं, सबसे ज़्यादा india करने वाला है। तो रिसेशन अभी वर्ल्ड वाइड हर कंट्री में अफेक्ट करेगा, यूके सबसे ज़्यादा बैडली हिट होने वाला है, बाकी india को हिट नहीं करेगा क्योंकि india में प्रोडक्शन और आउटपुट प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होने वाला है, right? So what do you feel कि ये india का गोल्डन टाइम है कि नहीं है? What's the what's going on? क्योंकि ये तो फैक्ट है, पूरी वर्ल्ड पैसा इधर लगा रही है, गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, इंडियंस के पास अभी मौका है एक्चुअली आगे बढ़ने का। In fact I have two questions on this, okay?
अच्छा,
One is give me your views on this कि ये मेजॉरिटी प्रोडक्शन जो india में होने वाला है, इससे क्या फ़ायदा होगा देश में और क्या होगा, और ये होने वाला भी कि नहीं होने वाला है, that is one. Second is how एक कॉमन इंसान जैसे मैं हूँ या मेरे जैसे जितने और लोग इसको देख रहे हैं, हम लोग इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा कैसे उठा सकते हैं, हम लोग क्या कर सकते हैं, maybe with government without government, क्या ऐसा कर सकते हैं जिससे हम ये जो गोल्डन पीरियड india का स्टार्ट हो रहा है, ये जो अगले दस साल हैं, इसमें इंडिविजुअल वेल्थ या सेल्फ रिलायंट होने का हम बहुत फास्टेस्ट, हमारा सबसे बेटर चांस होगा।
इसमें दो चीज़ें आपको याद रखनी पड़ेगी। एक, india सबसे बड़ा प्रोड्यूसिंग सेंटर होगा, मेरे पास काफ़ी क्वेश्चन मार्क्स इसके ऊपर है।
ओके।
ये ये प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होगा, वो थियरी लास्ट ईयर आई थी जब चाइना क्लोज था, उनके पास ज़ीरो कोविड पॉलिसीज़ थी, चाइना का जीडीपी घट रहा था। अब इस साल चाइना ने खुला कर दिया है, इस टाइम पर चाइना का जीडीपी ग्रोथ 5.5 परसेंट होगा। india कह रही थी 6.5 करेंगे, अभी वर्ल्ड बैंक का येस्टरडे फिगर जो आया है, कल जो फिगर आया था 5.9 है। साल के एंड में मुझे लग रहा है चाइना का जीडीपी ग्रोथ india से परसेंटेज वाइज ज़्यादा होगा और चाइना का जीडीपी फिगर जो है वो india से सात गुना बड़ा है। तो फाइव परसेंट सात गुना बड़ा होने के बावजूद हो रहा है और हम सात वन सेवेंथ प्रोडक्शन पर फाइव पॉइंट फाइव रहेंगे उनके बराबरी में। China will remain the largest producer in the world. हर एक देश जो दुनिया में कामयाब हुआ है।
ओके।
वो अपने नेबरहुड, अपने जो पड़ोसियों हैं, पड़ोसी देश हैं, उनसे संबंध रखता है और उन्हीं के साथ export इंपोर्ट करता है।
हम्म।
अधिकतर चालीस टका से सिक्सटी परसेंट export इंपोर्ट उन दोनों देशों से होता है। india ने अपने नेबर्स में जो export हुआ करता था उसकी परसेंटेज घट रही है, घट रही है, घट रही है। india का पूरा ध्यान जा रहा है वेस्टर्न, वेस्टर्न वर्ल्ड में। आपके, अ, प्राइम मिनि-, आपके प्राइम मिनिस्टर, आपके जो, अ, फाइनेंस मिनिस्टर, आपके पीयूष गोयल यूके जाएंगे, फ्रांस जाएंगे, जर्मनी जाएंगे, वो हर एक जगह जाएंगे। ईस्टर्न कंट्रीज में ज़्यादा जाते नहीं है, इंडोनेशिया में नहीं जाएंगे, मलेशिया में नहीं जाएंगे।
और ऐसा क्यों है?
जो भी कारण हो, जो भी कारण हो, आपका जो, आप इस जगह हो, आप ज्योग्राफी बदल नहीं सकते हो। आपका सबसे ज़्यादा बिजनेस आपके एरिया में रहेगा। और यहां यह चार्ट दिखा रहा है कि आपका परसेंटेज कम हो रहा है। दूसरा चार्ट देखिए, जो कामत कह रहा है कि हम बढ़ेंगे। अब देखो, पैंडेमिक से प-, पहले भी चाइना का प्र-, प्र-, प-, का उत्पादन ज़्यादा था, चाइना का पैंडेमिक के बाद उसका और भी बढ़ रहा है।
हम्म।
तो जो हम कहते हैं, हम ये ना क्या कहते हैं ना, वो क्या कहते हैं, अ, मेंढक का, मैं, मैं, मेंढक का जो, म, वो है दुनिया है, वो अपने कुएं में है। हम वैसे हैं, अरे अपना तो बढ़ रहा है, दूसरों को देखो कितना बढ़ रहा है चाइना में। आप तीसरा चार्ट देखिए
लोअर टैरिफ्स,
जरा, तीसरा देखिए, नहीं हाँ ये वाला।
ये यही वाला था। हम्म।
india ने जो इंपोर्ट ड्यूटीज है अपने नेबरिंग देश से और भी कम किया है चाइना से, फिर भी नेबर्स अपने साथ बिजनेस नहीं करना चाहते क्योंकि अपने रूल्स है गलत है, अपना इंपोर्ट export कंडीशंस गलत है, आपने आपका जो, अ, प्रोसीजर, ब्यूरोक्रेटिक प्रोसीजर वो बहुत, बहुत, अ, बहुत, अ, अ, कंफ्यूजिंग है और फिर बहुत तकलीफें देता है।
हम्म।
कोई करने के लिए तैयार नहीं है।
तो अगर हम लोग वेस्टर्न वर्ल्ड को ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं और वेस्टर्न वर्ल्ड पे ज़्यादा export कर रहे हैं,
हाँ देखिए, ये रहा आपका जी ई आर मेरे आर्टिकल में, मैंने आपको अभी भेजा हूँ।
हम्म।
यहाँ देखिए पूरी india का जो एवरेज है वो है 27%, और इस देश में कोई राज्य ऐसे हैं जैसे अपना झारखंड जहाँ सत्तर टका है, जहाँ अपना, अ, छत्तीसगढ़ है 19% है जी ई आर, और कहते हैं देश बढ़ रहा है। दूसरी चीज़ आप देखिए, यहाँ देखिए दूसरी चीज़, ये दूसरा जो चार्ट है ये आपका one table one, one school teachers, one school teachers में आप देखिए india का 8% of schools are one school teachers. पर आप दूसरे राज्यों को देखिए, मान लो आप, अ, वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल में 80% of school are one school teachers. फिर आप लेबोरेटरीज देखिए, स्कूल वाइज इंटरनेट कनेक्टिविटी पूरी देश का 48% है, and places like Bihar have 20%, and Bihar is a very populated country, state, sorry.
या या हार्डकोर।
और फिर आप लास्ट में, में लास्ट चार्ट कहाँ गया वो अपना लेबोरेटरीज का? हाँ, स्कूल्स एंड लेबोरेटरीज पूरे देश का 48% है, और उत्तर प्रदेश कहाँ गया? आंध्र प्रदेश 46%, तेलंगाना 26%, नागालैंड 25%। ये लेबोरेटरी, साइंस लैब फैसिलिटी, ये चार चार्ट्स हैं। ये चार चार्ट्स आप दिखा दीजिए, आपको, आपको मालूम पड़ेगा देश के education क्या, education स्टेट ऑफ इंडस्ट्री कैसी है। अब मैं दूसरा आर्टिकल लिख रहा हूँ हायर education पर, रिसर्च कर रहा हूँ अभी। आप इसको फिर देखिए और इसको देख लीजिए, और फिर आपको मालूम पड़ेगा जो भी हम कह रहे हैं हम देश का सबसे बड़ा बनेंगे, हम नहीं बनेंगे सबसे देश का। चाइना हमारे से काफ़ी आगे बढ़ चुका है,
तो हम दुनिया में सबसे बड़े नहीं बनने वाले।
बढ़ेंगे नहीं, क्योंकि दो चीज़ें हैं। आप जब 5% सात गुने ऊपर, सात गुना बढ़ा के होने के बावजूद भी आप 5% बढ़ रहे हो, और हम 1/7 पर पाँच टक्का, साढ़े पाँच टक्का बढ़ रहे हो, 10 साल बढ़ेगा, 20 साल चलेगा, फिर भी चाइना बढ़ा रहेगा। आप कहते हो चाइना का लेबर कॉस्ट बढ़ रहा है, हाँ चाइना का लेबर कॉस्ट बढ़ रहा है तो क्या हुआ? जो कुछ भी जितना वो वो रोबोटाइज कर सकते हैं रोबोटाइज कर रहे हैं। उनके टेक, उनके टेक्सटाइल प्लांट्स में खाली चार चार लोग एम्प्लॉयड है, सब एवरीथिंग, सब कुछ रोबोट्स में कर रहे हैं। चाइना में अगर लेबर कॉस्ट ज़्यादा बढ़ता है तो कैपिटल कॉस्ट वो अफोर्ड कर सकता है, इसलिए कंप्यूटराइज कर सकता है।
हम्म।
india में आर्बिट्राज में अभी चाइना में सबसे बड़ा पोर्ट दस लोगों, खाली दस लोग एम्प्लॉयड है, सब कुछ रोबोट है, सब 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 कुछ ऑटोमेटेड है। दस लोग आपके क्रेन से आते हैं, दस लोग आपके कंटेनर्स मूव करते हैं, इवैक्यूएशन करते हैं, सब कंप्यूटराइज्ड है। क्यों? क्योंकि लेबर कॉस्ट ऊंचा है। हमारे यहाँ कम से कम एक हज़ार लोग हैं, क्योंकि वो कॉस्ट कंप्यूटराइजेशन बहुत ऊंचा है, अपना लेबर थोड़ा चीप है। पर जहां लेबर की ज़रूरत है एग्रीकल्चर में, अब उधर मार रहे हो, मिल्क प्रोडक्शन में उधर मार रहे हो। आप देखो ना कहां आपका वैल्यू ज़्यादा बढ़ रहा है। सबसे ज़्यादा वैल्यू एडेड है एग्रीकल्चर में, सेकेंड हाईएस्ट वैल्यू एडेड है गारमेंट्स और लेदर में।
हम्म।
आप उधर दोनों जगह मार रहे हो, तीनों जगह।
तो what should we do? Do you, मतलब जो हम इंडियन ड्रीम की बात करते हैं, do you think that
पहले पहले education बढ़ाओ।
hmm
No country can become big without education.
okay.
जब तक स्कूल का हर एक बच्चा को अपने अक्षर नहीं आते हैं, सेंटेंसेस नहीं पढ़ सकते हैं, गणित नहीं आती है और साइंस नहीं आता है, तब तक वो देश बढ़ेगा नहीं। कल आपको ऐप यूज़ करना है या आपको अपना रिपोर्ट भेजना है, जो आपकी कुरियर सर्विसेज वहाँ आज आपकी सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट आ रही है वो कुरियर सर्विसेज में। आप देखो ना, जो भी आपके आ, आप दुकान से कुछ खरीदते हो कुरियर वाला आता है, अमेजोन से खरीदते हो कुरियर वाला आता है, फ्लिपकार्ट से आता है, स्विगी खाना चाहिए कुरियर आता है। आप सड़क पर देखो कम से कम पाँच दस कुरियर वाले दिखाई देंगे।
हम्म
उसकी संख्या बढ़ रही है क्योंकि आसान है ये लोगों से भिजवाना। पर उधर देखिए किसको एम्प्लॉयमेंट मिल रही है, जो फॉर्म भर सकते हैं। आप विज्ञापन दीजिए आज सेक्रेटरी के लिए, आपके पास एक हज़ार एप्लीकेशन आएंगे, उसमें मैं, मैं हैरान हो जाऊंगा अगर दस से ज़्यादा काबिल रहे आपके लिए। india में एम्प्लॉयमेंट की ज़रूरत है पर एम्प्लॉयेबल नहीं है।
तो जैसे अमेरिका ने इस चीज़ को काफ़ी अच्छे से सॉल्व किया बाय ऑल्टरनेट education को प्रमोट करके।
एक तो ऑल्टरनेट education प्रमोट किया अमेरिका ने, और दूसरा है इमिग्रेशन पॉलिसीज फॉर मेक्सिको के वर्कर्स तीन महीने के लिए आ सकते हैं कि आपके जो फल तोड़ने हैं टेक्सास में, आपका जो कॉटन निकालना है वो लेबर इंटेंसिव है, उसके लिए इमिग्रेशन अलाउ किया है।
हम्म
तो अमेरिका भी अपना पॉलिसी का जानता है कि जहाँ लेबर चाहिए टेम्प्रेरी, हमको बाहर की लेबर नहीं चाहिए, हमको बाहर लेबर है, आप उसको मार रहे हो।
हम्म हम्म
आपके सबसे ब्राइटेस्ट साइंटिस्ट क्यों india में नहीं रहते हैं?
क्यों नहीं रहते क्या?
क्योंकि यहाँ वो दर्जे का सैलरी नहीं मिलता है और वो दर्जे का कंफर्ट नहीं मिलता है। सरकारी कंडीशंस बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, बहुत परेशानी करती है। सर, सरकार बहुत परेशान कर सकता है आपको। अगर तरक्की करनी है, पहले पहले ची, पहली चीज़ जो देश को देखना चाहिए वो है education. दूसरी चीज़ है हर एक को नौकरी मिलनी चाहिए, वो आत्मनिर्भर होना चाहिए सरकारी डोल्स के बगैर। वो पॉलिटिशियन तैयार नहीं है, उसको अच्छा लगता है आपकी बिजली माफ है, अब मुझे वोट दो, हम आपको खाना पाँच किलो खाना मुफ्त में देंगे। वो बंद करो ना, लोगों को सचमुच आत्मनिर्भर बनाओ।
उसके बाद पैसे नहीं आते, आप सिखाओ कैसे पैसे बनाने हैं।
Do you think let's say कि गवर्नमेंट इतना ज़्यादा फोकस नहीं कर रही इन चीज़ों पे, बट प्राइवेटली क्या इंडिविजुअल लोग इस पे फोकस करके ये क्या अपॉर्चुनिटी है?
बहुत बहुत। आप देखिए अजीम प्रेम जी जो कर रहा है, स्कूलों को बदल रहा है, सरकार से हाथ जोड़कर सरकारी स्कूलों में बच्चों को, को अपलिफ्ट कर रहा है, ऊंचा बढ़ा रहा है।
हम्म।
वो चीज़ अडानी भी वही कर रहा है। जब तक आप स्कूलों में, आप देखें अपने मारवाड़ी जैन संस्थाओं में कई जो धनी हैं वो स्कूलों को अडॉप्ट कर रहे हैं।
हम्म।
जैसे अडानी ग्रुप मुझे समझाता है कई बार, हम टीचर को ज़्यादा सैलरी नहीं दे रहे हैं, सरकारी टीचर्स को हमारे टीचर से ज़्यादा पैसा मिलता है, हमारे जो प्राइवेट स्कूल्स हैं सरकारी टीचर से कम से मिलता है, पर हम कंट्रोल करते हैं, इनपुट मेजर करते हैं, आउटपुट मेजर करते हैं। हर हफ्ते टीचर को समझाना पड़, टीचर को बताना पड़ेगा क्यों जो लड़का जिसको साठ टक्का लास्ट ईयर मिला आज क्यों बासठ नहीं मिल रहा है। तो टीचर को मालूम है उसके ऊपर किसी की, किसी की निगरानी रहती है उस पर, और टीचर ज़्यादा समय लगाता है टीचर बच्चों को इम्प्रूव करने के लिए, क्योंकि उसकी जब मार्क्स आएंगे और मार्क्स दूसरे टीचर कर, कर, उसका चेकिंग करती है, और मॉडरेटर रहता है कोई एक्सटर्नल, तो उसके द्वारा आप education का स्टैंडर्ड इंप्रूव करते हो, बिकॉज चेक्स एंड बैलेंसेस रहते हैं।
Okay, on that note, thank you so much sir.
My pleasure,
Thank you once again. I hope next podcast हम जल्दी बनाएंगे और बहुत सारे बनाएंगे। एंड अभी हमने सिर्फ दो चैप्टर्स बात करी, हम लोग बाकी के पांच चैप्टर्स भी बात करेंगे धीरे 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 धीरे, and we will go in depth.
any time, any
Thank you so much for coming again.
my pleasure.
आप figuring out के one of the favourite guest हो, so <laughs> thank you for doing this.
<laughs> No, thank you, thank you for helping me out.
Thank you so much कि आपने ये podcast एंड तक देखा। इस podcast में आपको जो भी अच्छा लगा वो हमें कमेंट्स में बताओ। इस podcast में जो भी गंदा लगा वो भी हमें कमेंट्स में बताओ, ताकि हम अगले podcast में और भी बेटर कंटेंट ला पाएँ आपके लिए। And please share this content with at least one person. किसी एक इंसान के साथ शेयर करो जिसकी लाइफ में एक नया आइडिया मिले उसे, और उस आइडिया से वो अपना कुछ नया काम स्टार्ट करे, अपनी लाइफ में इंप्रूवमेंट लेके आए। क्योंकि एक आइडिया एक कॉन्वर्जेशन से जो आता है वो पूरी लाइफ चेंज कर सकता है। एंड हम बस यही फिगर आउट करने की कोशिश करते हैं कि कैसे वो लाइफ चेंजिंग आइडियाज़ आप तक पहुंचाएं, आज के लीडर्स से समझ कर, उनसे बातें करके और उनकी आइडियोलॉजीज़ को स्प्रेड करके। Thank you so much. Until the next episode, keep figuring out.